इंसानी अस्तित्व से 225 करोड़ साल पुराना है वो काला पत्थर जिससे बनी है रामलला की मूर्ति। ayodhya श्याम रंग, सम्मोहित करती चमकीली आंखें, मनमोहक मुस्कान और भव्य श्रृंगार के साथ ayodhya के भव्य मंदिर में प्रभु श्री ram के बालस्वरूप का विराजमान हो चुका है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 22 जनवरी को पूरे विधि विधान के साथ श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की। मंगलवार से ram mandir के कपाट आम श्रद्धालुओं के लिए खुल चुके हैं। रामलला की मूर्ति को मैसूर के रहने वाले मूर्तिकार अरुण योगीराज ने बनाई है। इक्यावन इंच की मूर्ति को काले पत्थर से बनाई गई है। कर्नाटक से लाए गए ये पत्थर 2.5 अरब साल 225 करोड़ साल पुरानी है। शास्त्रों में ब्लैक ग्रेनाइट को कृष्ण शिला Shaligram कहा जाता है। बेंगलुरु के National Institute of Rock Mechanics NIRM ने ब्लैक ग्रेनाइट Shaligram की टेस्टिंग की है। नर्म भारत के डैम और न्यूक्लियर पावर प्लांट के लिए चट्टानों की टेस्टिंग करने वाली नोडल एजेंसी है। इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर एच एस वेंकटेश ने फिजिकोमैकेनिकल एनालिसिस का इस्तेमाल कर पत्थर की टेस्टिंग की है। डॉक्टर वेंकटेश ने कहा, पूरा पत्थर एक रंग में है। इसमें किसी भी तरह की नक्काशी के लिए विशेष गुण हैं। इन पत्थरों में कोई दरार नहीं आती है। काले पत्थर पानी को अवशोषित नहीं करता है या कार्बन के साथ प्रतिक्रिया भी नहीं करता है। यानी रामलला की मूर्ति पर दूध से अभिषेक करने, रोली या चंदन लगाने से भी कोई नुकसान नहीं होगा। वहीं केंद्रीय विज्ञान मंत्री जितेंद्र सिंह ने बताया कि ram mandir के निर्माण में हर चीज का खास ख्याल रखा गया है। इसमें पारंपरिक वास्तुशिल्प डिजाइन से लेकर हाई क्वालिटी वाले पत्थरों का इस्तेमाल हुआ है। इसे हजारों साल तक टिकाऊ बनाने के लिए इसमें आधुनिक विज्ञान और इंजीनियरिंग तकनीकों को शामिल किया गया। जितेंद्र सिंह ने कहा कि ram mandir को एक हजार से अधिक साल टिके रहने के लिए डिजाइन किया गया है। कर्नाटक में कहां से लाए गए पत्थर? रिपोर्ट के मुताबिक रामलला की मूर्ति को बनाने में इस्तेमाल हुए काले पत्थर को कर्नाटक के मैसूरू जिले के जयापुरा होबली गांव से लाया गया। यह क्षेत्र हाई क्वालिटी वाली ग्रेनाइट खदानों के लिए जाना जाता है। यह चट्टान प्री कैम्ब्रियन काल की है। अनुमान है कि पृथ्वी की उत्पत्ति लगभग 4.5 अरब वर्ष पहले हुई थी। जिस काली ग्रेनाइट चट्टान से रामलला की मूर्ति बनाई गई है, उसने पृथ्वी के इतिहास का कम से कम आधा या अधिक हिस्सा देखा है। डॉट ऐसा माना जाता है कि 14 मिलियन साल पहले पृथ्वी पर मानवों की उत्पत्ति हुई। होमो सेपियंस प्रजाति सिर्फ 3 लाख साल पुरानी है। ऐसे में वैज्ञानिकों का अनुमान है कि पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति लगभग 4 अरब वर्ष पहले हुई थी। अरुण योगीराज ने बनाई मूर्ति। काले ग्रेनाइट पत्थर को मैसूरू के रहने वाले 38 वर्षीय अरुण योगीराज ने एक सुंदर मूर्ति में तब्दील किया। अरुण योगराज अपने परिवार की पांचवीं पीढ़ी के मूर्तिकार हैं। श्री रामलला की मूर्ति तैयार करने में उन्हें लगभग छह महीने लगे। सोमवार को प्राण प्रतिष्ठा के वक्त अरुण योगीराज ने कहा था कि वे खुद को दुनिया के सबसे भाग्यशाली शख्स मानते हैं। ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को Subscribe करें।